वेल, बच्चों एक बहुत ही लेटेस्ट अपडेट आ रहा है एग्जाम्पलर को लेकर। आपको ये पता है ना कि न्यू एनसीईआरटी आई है और हर एक एनसीईआरटी में ना एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस हुआ करते थे, तो अभी एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस को भी बदल दिया गया है, न्यू टाइप के एग्जाम्पलर क्वेश्चंस को रिलीज किया गया है। और अब जितने ही बच्चे जो नीट की तैयारी कर रहे हैं, जो बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं, ओके, उनके लिए एग्जाम्पलर और वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस है ना मैंडेटरी करके जाना। ये देखा गया कि हर साल तीन से चार सवाल जो है ना वो आपके आते ही आते हैं एग्जाम्पलर से जी। ये एग्जाम्पलर कहां पे मिलेगा, कैसे मिलेगा और इससे सर हमको क्या फायदा होने वाला है, इन सभी के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से 1.5x स्पीड पर लगा लो जी। देखो अगर हम बात करेंगे तो एग्जाम्पलर का पहले इंपॉर्टेंस क्या है जी। अगर तुम देखोगे तो अराउंड तीन से चार एमसीक्यूज, कितने, तीन से चार जो क्वेश्चन है नीट एग्जाम में आते ही आते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में। बहुत से बच्चे फिजिक्स और केमिस्ट्री का एग्जाम्पलर सॉल्व भी नहीं करते हैं। मेरी सारे बच्चों से यही विनती है, जरूर से आप लोग एग्जाम्पलर और VSA very short answer question जो होता है ना वीएसक्यूज, वो आप लोग करके जाया करो जी, है ना। और कोई टीचर करवाता भी नहीं है और सारे टीचर को करवाना चाहिए चीज, ठीक है। अच्छा, और अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आता है ना कि सिर्फ आपको एग्जाम्पलर्स करके नहीं जाना है, क्योंकि एग्जाम्पलर में कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं ना जिसका कॉन्सेप्ट एनसीईआरटी में नहीं दिया है। तो बोलने का मतलब ये है ना कि जो भी तुम एग्जाम्पलर के सवाल सॉल्व कर रहे हो उसके इर्द गिर्द पेरिफेरी पे कौन कौन से कॉन्सेप्ट है ना वो तुमको क्लियर होना चाहिए। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया को अपन किससे स्टेन करते हैं, है ना, आपको स्टेनिंग एजेंट का नाम पूछा जाता है जी, वो तो एनसीईआरटी में नहीं लिखा गया लेकिन एग्जाम्पलर में वो सवाल दिया गया है। तो जब तक वो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहेगा स्टेनिंग हम करते क्यों हैं, तब तक आपको सवाल आपके नहीं बनने वाले हैं। तो सारे कॉन्सेप्ट आपको पेरिफेरी वाले क्लियर होने चाहिए जी। और इसके लिए मेरे पास एक सरप्राइज है। ये जो एग्जाम्पलर है आपको वो ऑफिशियल वेबसाइट्स पर मिल जाएंगी, तो उसका कोई भी चिंता टेंशन नहीं है। अब तुम इतना रिसर्च मत करो। अभी क्या है ना कि बहुत जगह पे ओल्ड और न्यू दोनों दिख रहे हैं, तो आप कंफ्यूज मत हो जाओ। तो मैंने इसके लिए क्या किया ना, एक बहुत ही बेहतरीन चीज आप लोगों के लिए डिजाइन किया है। जितने भी Class 11th और ट्वेल्थ के एग्जाम्पलर, तो एग्जाम्पलर में क्या होता है ना, हर एक चैप्टर से दस दस क्वेश्चंस होते हैं, है ना। तो हमने ये सोचा है ना कि जितने भी एग्जाम्पलर है Class 11th और ट्वेल्थ बायोलॉजी के, उसको मैं लाइव पोल वाली क्लास में करवा दूं फ्री में, एक रुपया लेना नहीं है। तो मैंने ये किया ना कि 30 अक्टूबर को इसी महीने के ओके आठ बजे रात को, आठ से लेके साढ़े नौ बजे तक अपन बैठेंगे, Class 11th का पूरा एग्जाम्पलर मैं खत्म करवा दूंगा। अगर तुम बड़े गौर से देख रहे हो यहाँ पे, तो Class 11th का जो new NCERT Exemplar है वो हम लोग पूरा कर लेंगे तीस तारीख को रात को आठ बजे बैठ के। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है दोनों क्लास का, Class 11th और ट्वेल्थ का, आपको एनरोल कर लेना है, ठीक है। और 31st Oct को रात को आठ बजे हम लोग बैठ के Class 12th का ना पूरा एग्जाम्पलर कर लेंगे, थर्टी फर्स्ट को रात को आठ बजे बैठ के। क्लियर है?
ये बात है क्लियर है? अगर आप इस एग्जाम्पलर के लिए तैयार हो तो कमेंट सेक्शन में हैशटैग तैयार भरना चाहिए, भरना चाहिए। देखो बहुत सारे बच्चे ना मोटिवेशन में आके पढ़ाई शुरू करते हैं। जब जब तुम मोटिवेशन में आके पढ़ाई शुरू करोगे ना, तुम पढ़ाई नहीं करो, तुम अपने आप से बहुत धोखा कर रहे हो। मैं कहता हूं कंसिस्टेंसी को मेंटेन करो, तुम है ना सीधा एकदम पिक मत पकड़ा करो, इंटेंसिटी, तुम इंटेंसिटी को पकड़ते हो। जिस जिस बच्चे ने इंटेंसिटी पकड़ा है उसका नीट कभी क्लियर नहीं हुआ है। कंसिस्टेंसी वाले बच्चों का ही क्लियर होता है। मैंने 75 हार्ड डे चैलेंज लॉन्च किया, पहले दिन भाई डेढ़ हजार बच्चे, दूसरे दिन 500 बच्चे कम हुए, 300 बच्चे कम हुए, और आज के समय हार्डली मतलब 300 साढ़े तीन सौ बच्चे करते हैं। मेरे 15 दिन हो चुका है। तुम ये देख रहे हो बच्चे में पेशेंस लेवल नहीं है, और एमबीबीएस पेशेंस मांगता है यार। अगर तुम्हारा में पेशेंस नहीं है ना तो एमबीबीएस तुमको चाहता भी नहीं है। अगर तुम्हारा ये आदत है ना, आज मैं इधर पढ़ूंगा कल मैं उधर पढ़ूंगा, तो प्रॉब्लम हो जाएगा, वो प्रॉब्लम हो जाएगा, वो तुम्हारे लिए बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। और ये तुमको आगे चल के समझ में आएगा। एमबीबीएस में ना कोई टीचर तुमको पढ़ाता नहीं है, आपको नॉलेज को ग्रैब करना पड़ता है, हर जगह से नॉलेज को आपको ग्रैब करना पड़ता है। जो जब पढ़ रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो ना, वही आपको हेल्प करने वाला है। अब मैं इतना, मैं क्यों फोकस करता हूं प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। पूरी दुनिया तुमको थियरी पढ़ा रही है, थियरी पढ़ाना और पढ़ना बहुत आसान है यार, है ना, उसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। प्रैक्टिस करना और करवाने में बहुत मुश्किल होता है। हर एक सवाल को डिजाइन करो, हर एक क्वेश्चन के पीछे एक लॉजिक बनाओ कि सवाल क्यों बना है, ये सवाल से और कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं, ये एक डिफिकल्ट चीज होता है। और इस यूट्यूब पे कोई नहीं कर रहा है, मैं करवा रहा हूं। मैं 15 दिनों के मैं डेली क्लासेस ले रहा हूं, और हम लोग फुल टेस्ट ऐसे बिगिन करेंगे, डेली फुल टेस्ट करेंगे यार। तुम जो कोचिंग में भरते हो पैसा फ्री में तुमको यहाँ पे हो रहा है, और वो क्वेश्चन जो कि नीट में एज इट इज आते हैं, ये मेरा ट्रैक रिकॉर्ड है। तो प्रैक्टिस तुम जितना अधिक करोगे तुम्हारा सिलेक्शन का चांस बच्चों बढ़ जाएगा। इस क्लास में एनरोल कर लो। और ये जो इंटेंसिटी वाले जो भी बच्चे हैं ना, मैं तुमसे अभी कह दे रहा हूं, तुम प्रिपरेशन ड्रॉप कर दो और तुम बीएससी में एडमिशन ले लो। क्योंकि जब जब इंटेंसिटी से बच्चे ने प्रिपेयर किया वो अपने समय का वेस्टेज किया है, है ना। कुछ लोग भक्ति ओवर भक्ति करते हैं, तो ओवर भक्ति भी हानिकारक है भैया, कम भक्ति भी हानिकारक। ऐसा करो ना कि भाई जो तुम जिसे भगवान को नाम जप करते हो उसका तुम एक पांच मिनट दस मिनट तुमने नाम जप किया बस एक के लिए, है ना। फल तभी मिलता है, कहते हैं ना कि जिसने बहुत अधिक साधना किया होता है ना उसको भी भगवान दर्शन देते हैं। क्यों? और साधना एक दो दिन का नहीं होता है, कई कई साल का होता है। और एमबीबीएस भी है ना वो भगवान की तरह है। अगर मुझे उसका दर्शन चाहिए ना तो मुझे वो साधना करना पड़ेगा, डेली करना पड़ेगा, डेली पढ़ना पड़ेगा, है ना। एक दिन पढ़ा दो दिन नहीं पढ़ा, ऐसा नहीं होता यार। उसी के लिए तो भैया 20 लाख बच्चे बैठ रहे हैं, 1 लाख सीट है, 1 लाख सीट को ऑक्यूपाई कर ले रहे हैं ऊपर वाले बच्चे, और धीरे धीरे कट ऑफ बढ़ने वाली है, ठीक है। तो आप मेहनत करो, प्रैक्टिस जितना हो सके उतना करो जी, ठीक है। मैं तुम्हारे साथ हरदम खड़ा हूं। एक और एक अपडेट है, अगर आप फ्री में नीट की तैयारी करना चाहते हैं तो नीचे क्यूआर कोड ये दिया है, आप इसको स्कैन कर लेना, तुमको सारी फ्री मटेरियल्स मिल जाएंगे जी। अच्छा, अगर आप प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको माइंड मैप्स है ना और फ्लैश कार्ड फ्री में मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक दिया गया है, बायोलॉजी लाइफ कोड लगाकर आप लोग ले सकते हैं जी।
I hope कि आप लोग इस एग्जाम्पलर वाले क्लास के लिए आप एनरोल कर लिए रहोगे। अगर कुछ भी दिक्कत होगा do let us know in the comment section, मैं तुम्हारे सारे डाउट्स को क्लियर करूंगा। दोनों क्लास की लिंक दी गई है, आप लोग एनरोल कर लो। मिलते हैं अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही गाइस। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।